आपके दोस्तों आज में लेकर आपके लिए युंडाई ओर रहा और हुंडा में इसका डिटेल डिटेल और देखें क्या कुछ फीचर्स ओफर करती हैं ये कार आपको अगर आप लोग प्लान कर रहे हैं इन दोनों ही कार्स में इस वीडियो आपके लिए होने वाली काफे यदा इंट्रस्टिंग इंफोर्मेटिव आप इस वीडियो को वलास तक जरूर देखें और आपक अगर आपके लिए तक इंस्टाग्राम पर फोलो नहीं किया है तो मेरी इस्टाग्राम आइडिया आप देखें हैं अपनी स्क्रीन पर आप लोग अभी मेरे को इस्टाग्राम पर फोलो कर सकते हैं क्योंकि मैं वहां आप लोग के साथ शेर करता हूँ और दोस्त अगर कार से रिलिट कोई भी स्टोरी तो आप मेरे को इस्टाग्राम पर डारेक्ट मैसेज कर सकते हैं मेरी दोनों ही आइडिज आप देखें हैं अपनी स्क्रीन पर सो गैस चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को सबसे पहले हम बात करते हैं कार की प्राइजिस से यह आप डिजल की रेंज स्टोरी डीली ढीन संट योब कारते हैं यूंडाइ और यूंडा युखे आपको दिजल में ज्यादा कोस्ट करती है चलिए थी प्राइज करते तो Hyundai Eora में आपको petrol के 6 variants मलते हैं जबकि Honda Amaze में आपको petrol के 7 variants मलते हैं वहीं पे आपको Hyundai Eora में turbo petrol और CNG का भी option मलता है बात करते हैं डीजल के variants की तो आपको Hyundai Eora 4 diesel variants offer करती है और Honda Amaze आपको 7 variants offer करती है तो आप देख सकते हैं आपको Honda Amaze में ज्यादा variants मलते हैं जबकि आपको ज़्यादा fuel options Hyundai Aura offer करती है तो गाइस टेक्निकली Hyundai Aura में आपको ज़्यादा features and options मिलेंगे जबकि Hyundai Aura में आपको number of variants ज़्यादा मिलेंगे जिससे आप अपने convenience के हिसाब से variants पिक कर सकते हैं अपने convenience और अपने budget के हिसाब से और दोस्तो अब बात करते हैं car के specifications की और specification में सबसे पहले हम बात करेंगे car की dimension से तो Hyundai Aura और Honda Amaz में आपको car में same length मिलती है 3995 mm की जबकि width में आपको Honda Amaz 15 mm बड़ी मिलती है और height में आपको Hyundai Aura 19 mm बड़ी मिलती है और दोस्तो बात करते हैं दुनों ही cars के wheelbase की तो Hyundai Amaz में आपको 20 mm ज़्यादा बड़ा wheelbase मिलता है जिसका direct impact आपको car के interior में देखने को मिलता है Hyundai Amaz में आपको ज़्यादा अचे interior spaces मिलते हैं as compared to Hyundai Aura और बात करते हैं car के ground clearance की तो आपको 165 mm का ground clearance मिलता है दोनों ही cars में और दोस्तो बात करते हैं car में engines and powers की so guys आपको दोनों ही cars में मिलते हैं BS6 compliant petrol and diesel engines और बात करते है Hyundai Aura के petrol engine की तो आपको आता है car में 1.2 liter petrol engine जो produce करता है 83 PS की power और देता है 113 mm का torque बात करते है Hyundai Amaz की तो Hyundai Amaz में भी आपको 1.2 liter petrol engine मिलता है जो produce करता है 90 PS की power और देता है 110 mm का torque बात करते हैं turbo petrol engine की जो की आता है आपको Hyundai Aura में so guys आपको आता है car में 1 liter turbo charge petrol engine जो produce करता है 100 PS की power और देता है 172 mm का torque Hyundai Aura में बात करते है diesel engines की तो diesel engine में Hyundai Aura में आपको आता है 1.2 liter diesel engine जो produce करता है 75 PS की power और देता है 190 mm का torque और दस्तों भही हम बात करते हैं Honda Amaze के डीजल इंजन की तो आपको आता है कार में 1.5 लिटर डीजल इंजन जो प्रेडिस करता है 100 PS की पावर और देता है 200 NM का टॉर जो कि Hyundai Aura से काफी जादा है बात करते हैं Transmissions की तो आपको दोनों ही कास में 5-speed manual transmission को option मलता है जबकि Automatic में Hyundai Aura में आपको AMT मलता है और Honda Amizd में आपको CVT आता है So guys ये तो थे कार की technical specification का comparison चलिए अब बात करते हैं उन features की जो कि आपको सिर्फ Hyundai Aura ही offer करती है So guys आपको आता है कार में projector headlamps, fog lamps के साथ, साथ ही में मलते हैं आपको boomerang shape में LED DRLs, LED tail lamps Interior features की हम बात करते हैं तो आपको कार में wireless phone charging, rear AC vents, digital instrument cluster और cool club box जैसे features मलते हैं साथ ही में आपको कार में exterior में diamond cut alloy wheels भी मिलते हैं ये वो features हैं जो कि आपको सिर्फ Hyundai Aura ही offer करती है ये सारे features आपको Honda Amizd में किसी भी variants में नहीं मिलते हैं और दोस्तों बात करते हैं उन features की जो कि आपको सिर्फ Hyundai Aura में मिलते हैं ये आपको Hyundai Aura में नहीं मिलेंगे तो आपको कार में spacious interior मलता है साथ ही में आपको आता है कार में CVT transmission, paddle shifters के साथ और Hyundai Aura में आता है आपको Digipad 2.2 navigation system ये navigation system सिर्फ आपको Honda Amizd में ही मिलेगा आपको Hyundai Aura में नहीं आता है navigation system और दोस्तों बात करते हैं कार के exterior के looks की तो चलिए आप करते हैं कार का walk around और सबसे पहले हम बात करेंगे Hyundai Aura से ये आप देख रहे हैं कार का exterior look कार देखने में काफी जादा update and styling लगती है और जस्तों बात करते हैं कार की front grill से तो आपको काफी wide front grill मिलती है साथ ही में आपको आता है कार में boomerang shape में LED DRLs और आपको silver inserts भी देखने को मिलते हैं कार की front grill में और आपको आता है कार में full projector headlamps projector setup के साथ में साथ ही में आपको आता है कार में projector fog lamps जो किस कार के front look को काफी जादा update and stylish बनाता है और ये आप देख रहे हैं कार की side profile side के features की अगर हम बात करें तो आपको कार में diamond cut alloy wheels मिलते हैं chrome door handles के साथ में और जस्तों बात करते हैं कार में मिलने वाले tire sizes की तो Hyundai Eura के base models में आता है आपको 165x70R14 का tire size जबकि top model में आता है आपको 175x60R15 का tire size और ये आप देख रहे हैं कार की side profile आपको कार rear से भी काफी अदा stylish दिखती है साथ ही में आपको ये piano black का insert मलता है और ये आप देख सकते है गार का shark fin antenna आप लोग भी मुझे comment करके जरूर बताईए कि exterior look में आपको कौन सी कार जादा अच्छी लगती है Hyundai Eura या फिर Honda Amaze और दस्तों ये आप देख रहे है Hyundai Eura की rear profile rear में आपको LED tail lamps देखने को मलते हैं और car की rear profile भी काफी यादा stylish बनाई गई है और अब बात करते हैं car में boot space की आपको दोनों ही car में remote tailgate opening का feature मलता है और Honda Amaze में आता है आपको 420 liters का boot space जबकि Hyundai Eura में मलता है आपको 402 liters का boot space और आप देख सकते हैं दोनों ही car के boot और दोस्तों बात करते हैं car के spare wheel की तो आपको दोनों ही car में steel spare wheel मिलता है और दोस्तों बात करते हैं आप दोनों ही car के tailgate की तो आपको दोनों ही car के tailgate पे कोई भी covering देखने को नहीं मिलती है तो आप देख सकते हैं आपको दोनों ही car में cost cutting equal ही देखने को मिलती है तो guys ये तो था दुनों ही cars के booty space का comparison आपको Honda Amaze ज़्यादा booty space offer करती है क्योंकि इन car की dimensions आपको ज़्यादा बड़ी मिलती है और दोस्तों आप बात करते हैं Honda Amaze के exterior look की तो आपको Honda Amaze में काफी bold and serious look देखने को मिलता है car के front में आपको bold chrome grill देखने को मिलती है साथ ही में बात करते हैं car की headlamps से तो आपको halogen headlamps मिलते हैं साथ ही में आपको आते हैं halogen fog lamps और दोस्तों आपको car में किसी भी variant में LED या फिर projector headlamps का option नहीं आता है आपको सिर्फ LED positioning lights मलती है car के front में और ये आप दिख सकते हैं car की front profile और दोस्तों अब बात करते हैं Honda में मिलने वाले tire sizes की तो Honda में इसके base variant में आता आपको 175 x 65 R14 का tire size जबकि top variant में आता आपको 175 x 65 R15 का tire size server alloys के साथ आपको Honda में इसके किसी भी variant में diamond cut alloy wheels का option नहीं आता है जो कि देखने में काफी यादा basic and outdated लगते हैं जो कि थोड़ा disappointment रहता है Honda में इसके buyers के लिए क्योंकि नाचकल जादतर cars companies अपने top variant में diamond cut alloy wheels का option देती है पर दोस्तों अब बात करते हैं car की rear side profile की तो यह आप देख सकते हैं car की rear side profile काफी bold profile देखने को मिलती है साथी में आपको किसी भी variant में chrome door handles का option नहीं आता है और यह आप देखने कार की rear tail lamps आपको split tail lamps आते हैं लेकिन आपको किसी भी variant में LED tail lamps का option नहीं आता है जो कि देखने में काफी ज़्यादा basic लगते हैं Honda Amaze में साथी में आपको rear tail gate पे भी कोई भी chrome inserts देखने को नहीं मिलते हैं जो कि इस car को थोड़ा outdated बनाते हैं Hyundai Yora के सामने और दोस्तों अब compare करते हैं दोनों ही car's के interiors को और सबसे पहले हम बात करेंगे Hyundai Yora के interiors से और दोस्तों साथ ही में आपको Hyundai Yora की front seats में non adjustable headrests देखने को मिलते हैं और बात करते हैं car के sitting adjustments की तो आपको manual seat adjustments मिलते हैं height seat adjustments के साथ दोनों ही cars में और दोस्तों ये आप देख रहे हैं car के interiors आपको Hyundai Yora की interior की quality और interior design भी काफी जाद़ अपडेट मिलता है और दोस्तों ये आप देख रहे है car का steering wheel आपको leather भाप steering wheel आता है साथ ही में मिलता आपको audio mounted and cruise controls car के steering wheel भी और आपको silver inserts भी देखने को मिलते हैं और ये आप देख रहे है car के AC vents आपको piano black inserts देखने को मिलती है साथ ही में AC vents का design भी आपको काफी यादा update मिलता है और दोस्तों आप लोग मुझे ओपर vote करके जरूर बताइए कि आपको कौनसी cars के interior जादा अच्छे लगे Hyundai Aura या फिर Honda Amaze और दोस्तों ये आप देख रहे है Hyundai Aura का dashboard आपको dashboard की quality और design काफी यादा update मिलता है साथ ही में ये color काफी अच्छा लगता है कार के interiors में ये bronze brown shade काफी अच्छा लगता है और दोस्तों आप बात करते है कार के interiors के technology features की So guys Hyundai Aura में आता है आपको 8 inches का touchscreen music system साथ ही में आता है आपको Hyundai का iBlue connectivity feature और ये touchscreen यूज करने भी काफी जादा easy रहता है as compared to Honda Amaze touch screen पर दोस्तों ये आप देख रहे है Hyundai Aura का center console बात करते हैं के extra feature की जो की आपको सरी यूज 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 में मिलता है वो है कार में wireless phone charger और आपको USB ports भी ज़्यादा मिलते हैं as compared to Honda Amaze So technology features में तो Hyundai Aura ही आपको ज़्यादा features offer करती है और ये आप देख सकते हैं car की gear knob आपको brown finish center console में भी देखने को मिलती है साथ ही में आपको center console पर मिलते है 2 cup holders ये आप देख सकते हैं और दोस्तों आपको दोनों ही cars में किसी में भी आपको center armrest को option नहीं आता है So guys आप लोग भी मुझे comment करके जरूर बताईए कि आपको कौन सी car ज़्यादा अच्छी लगती है Honda Amaze या फिर Hyundai Aura और ये आप देख रहे है Hyundai Aura की rear seats आपको rear seat भी काफी comfortable मिलती है लेकिन आपको थोड़ा कम leg room मिलता है Hyundai Aura में Honda Amaze से और ये आप देख सकते हैं car के rear AC vents आपको rear AC vents सिर्फ Aura में ही देखने को मिलते हैं और साथी में Aura में मिलते हैं आपको rear seat पे adjustable headrest जो कि आपको Honda Amaze में नहीं मिलते हैं So guys ये थो थे Hyundai Aura के interiors चलिए अब चलते हैं Honda Amaze की तरफ So guys ये आप देख रहे हैं Honda Amaze की interiors आपको इसमें भी dual tone interiors देखने को मिलते हैं साथी में ये आप देख रहे हैं car की front seats आपको front seats पे adjustable headrest मिलते हैं और car की seats भी आपको wide and comfortable मिलती है और ये आप देख रहे हैं car की seat adjustments आपको manual seat adjustments मिलते हैं height seat adjustments के साथ और बात करते हैं कार के steering wheel की तो आपको multifunctional steering wheel मिलता है साथ ही मैं आपको आता है कार में cruise control और audio mounted controls और CVT variants में आते हैं आपको paddle shifters जो कि एक अच्छा feature आपको मिलता है सिर्फ Honda Amaze में आपको अतना sporty feel नहीं आएगा कार के interior से लेकिन आपको काफी premium touches देखने को मिलता है बात करते हैं कार की touchscreen की तो Honda Amaze में आता है आपको digipad 2.0 with navigation आपको navigation system सिर्फ Honda Amaze में ही मिलता है और यह आप देख सकते है reverse camera की display आपको दुनों ही कार्स में reverse parking sensor camera के साथ आते हैं सब बात करते हैं Honda Amaze की AC की तो आपको automatic AC मिलता है Honda Amaze में आपको दुनों ही कार्स में automatic climate control AC आता है और यह आप देख रहे हैं कार का center console आपको Honda Amaze में wireless phone chargers नहीं मिलते हैं लेकिन आपको interior में space काफी अच्छा मिलता है Honda Amaze में और यह आप देख सकते हैं dedicated ports सब बात करते हैं दुनों ही कार्स के interior के feel की तो Honda Amaze से आपको काफी premium feel आता है कार के interior से जबकि Hyundai Yora आपको थोड़ा sporty feel देती है कार के interior में और आपको Hyundai Yora में interior features भी ज़्यादा मिलते हैं Honda Amaze से अगर आप लोग plan करें कैसी कार को purchase करना जिसमें features ज्यादा अच्छे हों तो आपको Hyundai Yora के interior ज्यादा पसंद आने वाले हैं और दूस्तों Honda Amaze के rear seats के अगर हम बात करते हैं तो rear seats में आपको दो features नहीं मिलते हैं Hyundai Yora से एक आपको rear race events नहीं मिलते हैं दूसरा rear seats के address आपको adjustable नहीं आते हैं Honda Amaze में और दूस्तों बात करते हैं कार के rear seat के space की तो आपको leg room काफी अच्छा मिलता है Honda Amaze में साथ हम आपको car की seat भी काफी wide मिलती है जिसमें आराम से three passengers बैट सकते हैं car की rear seat पे सो गैस अब बात करते हैं Honda Amaze बसी Hyundai Aura की सो अगर आप लोग plan करें कैसी car को purchase करना जो की देखने में काफी stylish हो और feature loaded हो और space आपके लिए कोई ज़्यादा बड़ा concern नहीं है तो Hyundai Aura आपके लिए एक अच्छा option हो सकती है car के price range के सबसे और जिस्तों वहीं पर हम बात करते हैं Honda Amaze की सो अगर आप लोग plan करें कि spacious car को purchase करना और feature style आपके लिए ज़्यादा matter नहीं करते हैं तो Honda Amaze आपके लिए ज़्यादा अच्छा option हो सकती है और दोस्तों बात करते हैं दुनों ही cars के engine की तो Hyundai Aura का अगर टर्बो petrol engine को side रखा जाए तो दुनों ही cars आपको almost same engine and power produce करती है petrol engines में जबकि diesel में आपको Honda Amaze में ज़्यादा बड़ा engine देखने को मलता है और उसकी power भी आपको ज़्यादा मिलती है जो लोग इन cars को use कर रहे हैं वो लोग अपना comment पे review post करना न भूले और दोस्तों दोनों ही cars की detail review की video के links आपको उपर आप बटन में और नीचे description में मिल जाएंगे आप महाँ से जाके देख सकते हैं दोनों ही cars का detail review so guys आज के लिए बस इतना ही उम्मेद करता हूं आपको यह video अच्छी लगी होगी और दोस्तों video अच्छी लगे तो इस video को like भी कर दीजेगा और चैनल को subscribe भी कर दीजेगा so guys thank you for watching this video